Hello friends, welcome back to my channel once again. आज निफ्टी अब एक्सपायरी अपना BANKNIFTY निफ्टी एक्सपायरी थी, तो थर्सडे के दिन एक ज़बरदस्त एक्सपायरी आप बोल सकते हो। एक निफ्टी गैप अप होने के बाद सस्टेन नहीं किया, ऊपर के लेवल कॉल राइटर एक्टिव है अपना ऑल टाइम हाई के पास, तो एक नीचे नीचे की तरफ ट्रैक किया आज कॉल राइटर ने निफ्टी में। तो एक ज़बरदस्त वन वे मोमेंटम आपको देखने को मिला आज निफ्टी में। इवन BANKNIFTY में भी सेम केस, पंद्रह मिनट चार्ट में देख लीजिए एक वन वे मोमेंटम है, तो ज़बरदस्त फॉल है। तो मेन BANKNIFTY में तो अपना H D F C bank और एक परसेंट डाउन है H D F C bank और इवन आई सी आई सी आई और एक्सिस बैंक भी मेजर हैवी वेट बैंक्स आज डाउन है। तो इसका चलते एक ज़बरदस्त एक फॉल देखने को मिला है। और फेड का एक अनाउंसमेंट भी था, तो अपना इन्फ्लेशन कोई इन्फ्लेशन के चलते कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है फिलहाल, तो उसी चलते एक नेगेटिव रिमार्क भी है, तो वो एक मेजर फैक्टर है निफ्टी और मार्केट आज करेक्शन के लिए। तो एक ज़बरदस्त फॉल है और एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए एक अपॉर्चुनिटी, एक बाई ऑन डिप्स का जो भी हम स्ट्रेटजी में Invest करते हैं, तो एक ऑल टाइम है के पास कुछ तो कुछ रीज़न चाहिए एक करेक्शन होने के लिए मार्केट, तो उसके चलते एक करेक्शन अपना आज देखने को मिला है। तो आज जो भी अपना इंट्राडे प्लेयर निफ्टी में hero zero to hero play किया होगा आफ्टरनून, एक अच्छा मोमेंटम कैप्चर किया होगा, अच्छा पैसा बनाया होगा। तो और ये हर हर रोज़ ये हर हर एक्सपायरी में ऐसा मोमेंटम नहीं मिलता है, तो उसको लिए वेट वेट करना पड़ेगा और उसके लिए अच्छा अपॉर्चुनिटी ढूंढना पड़ेगा, आपको लगातार काम करना पड़ेगा, तभी आपको ये सब अपॉर्चुनिटी मिल, मिलेगा। और आप देख पाओगे आप निफ्टी में डेली चार्ट में, निफ्टी डेली चार्ट में देख लीजिए ऑल टाइम है के पास एक जो कॉल राइटर एक्टिव है, इवन मंथली इसमें भी आ, अपना ये नेक्स्ट मंथ में, नेक्स्ट मंथ का फर्स्ट फर्स्ट वीक में भी, और इधर थोड़ा थोड़ा बहुत करेक्शन अभी आ सकता है। और जैसे कि मैं बताया nineteen thousand five five eighty के पास अच्छा खासा सपोर्ट है, और वो सपोर्ट तक अगर लेवल होल्ड करता है तो ठीक है निफ्टी, तो उसके बाद अगर वो होल्ड नहीं करता है तो और का फर्दर करेक्शन हो सकता है। तो एक करेक्शन तो ज़रूरी है बैंक अपना मार्केट के लिए और रिटेल इन्वेस्टर के लिए भी ज़रूरी है, क्योंकि एक अपॉर्चुनिटी मिलता है अपने को एस आई पी करने में और आपका पोर्टफोलियो बढ़ाने में। और ऊपर का लेवल में जो भी बाई किया होगा तो थोड़ा बहुत उसको लॉस देखने को मिलेगा। इवन सब इंडेक्स और इवन इंडेक्स इंडेक्स में, खास करके इंडेक्स में। और आप देख पाओगे टॉप गेनर्स में निफ्टी में आज फार्मा सेक्टर आज एकदम बुलिश था।
सिप्ला हो गया, सन फार्मा, डिविस लैब, अरबिंदो फार्मा, ये सब आज बुलिश था। टाटा मोटर्स वो भी आज seven zero point seven six percent था। तो ये सब आज इसका चलते एक आज मोमेंटम अपना ये फार्मा सेक्टर आज थोड़ा होल्ड किया अपना निफ्टी को, और नहीं तो ज़बरदस्त आज एक गिरावट होता था अभी, क्योंकि एक एक इंडेक्स अपना रोटेशन भी चलता है तो ठीक है। अभी अगर कभी कभी ये सेक्टर चलेगा तो फार्मा नहीं फार्मा नहीं चलेगा तो आईटी चलेगा, आईटी नहीं चलेगा तो बैंकिंग चलेगा, ये सब रोटेशन चलता रहेगा। तो न्यूज़ फ्लो में कोई कोई स्टॉक अच्छा खासा चल रहा है, क्योंकि स्टॉक स्पेसिफिक में देखें तो हम लोग कल दो स्टॉक डिस्कस किए थे। एक कल का सेशन में हम लोग दो दो स्टॉक डिस्कस किए थे। एक तो INDO BORAX तो ठीक है लास्ट इसका था वो, तो मार्क्सन्स मार्क्सन्स फार्मा में अप, अपने को कल आज ट्रिगर मिला अपना ये हंड्रेड एंड एटीन के आसपास अपना एक बाइंग प्राइस था आज। तो टारगेट तो अच्छी नहीं हुआ, हाई हाई लगा है वो हंड्रेड एंड ट्वेंटी टू का है अराउंड। आज दो परसेंट का एक बड़ा बढ़ोतरी देखने को मिला है, लेकिन टारगेट अचीव नहीं हुआ है। लेकिन एक दिन में नहीं होता, एक स्विंग ट्रेडिंग हम डेली चार्ट में हम लोग ट्रेड करते हैं ना, तो थोड़ा बहुत टाइम आपको देना पड़ेगा, क्योंकि आज वॉल्यूम भी अच्छा खासा है, काफ़ी दिन से इसमें बाइंग हो रही है। तो एक आज कंटिन्यूएशन पैटर्न भी है, तो और मल्टीपल इनसाइड बार भी बना हुआ है, तो ये सब पॉजिटिव बात होती है। तो, तो इसके चलते हम लोग इसमें एक ट्रेड लिया। दूसरा स्टॉक था अपना कल शोभा, शोभा लिमिटेड अपने को ट्रेड नहीं मिला आज सुबह, और हम लोग ट्रेड नहीं किया शोभा में। और मार्क्सन्स अभी कंटिन्यू रहेगा, अभी देख देखते हैं अभी का अभी एक दो दिन हम लोग और देखते हैं इसको क्या और क्या डेवलपमेंट होता है। और लास्ट वीक का INDO BORAX आज भी वापस जैसे कि मैं बताया आज अराउंड दस परसेंट का एक हाँ इंट्राडे स्पाइक देखने को मिला आज। लगातार दो दिन में बीस बीस परसेंट हो गया अपना अपना एक ब्रेकआउट लेवल पे हम लोग अच्छा लास्ट फ्राइडे को आइडेंटिफाई किए थे। अभी टारगेट तो अचीव हो गया, अभी आपका मर्जी है, जैसा राइड करना चाहते हो राइड कीजिए और ट्रेल करना चाहिए तो ट्रेल कीजिए, और फिफ्टी परसेंट या सेवेंटी परसेंट प्रॉफिट बुक भी कर सकते हो। तो ये सब चलता रहेगा। और अपने एक फेवरेट स्टॉक है और एक Texmaco rail, Texmaco rail engineering वो काफ़ी काफ़ी हम लोग एंट्री एग्जिट कर, कर चुके हैं इसमें। ए लेवल में हम लोग एंट्री किए हैं और प्रॉफिट बुक किए हैं, वापस एंट्री किए हैं, तो ये सब चलता रहेगा। स्विंग ट्रेडिंग में जैसे ही नया नया स्टॉक ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, जो हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उसमें भी कर सकता है। अब अभी वापस उसमें एक आ, आ, जिसके पास है वो होल्ड कीजिए, अपना प्रॉफिट एंजॉय कीजिए, और जिसके पास नहीं है अभी वापस अभी आप एंट्री ले सकते हैं। अपना प्राइस था सेवेंटी थ्री सेवेंटी फोर के आसपास हम लोग अपना बाइंग प्राइस था। उसके बाद एक लगातार एक आज एक हाई लगाया, देख लीजिए वन ज़ीरो एट का लगातार हाई लगाया। तो ये एक तरीका है अपना स्विंग ट्रेडिंग करने का और मोमेंटम ट्रेडिंग करने का। जिस स्टॉक में मोमेंटम है आप लगे रहिए उसमें, और रोज़ नया नया स्टॉक ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा बहुत पेशेंस रखिए, उसमें पैसा बन जाएगा। अभी तो देख लीजिए INDO BORAX में दो दिन में बीस परसेंट, बीस परसेंट का कौन, कौन मिलेगा आपको, कौन देगा आपको? सेवन साल भर भी नहीं, साल भर में भी रखेगा तो नहीं मिलेगा। तो एक हफ्ते में बीस परसेंट और भी इसमें, और भी इसमें मोमेंटम जारी है, क्योंकि कैंडल देखिए इतना बड़ा बड़ा कैंडल बना हुआ है। करेक्शन तो इसमें भी होगा, इसमें भी ऑब्वियसली करंट करेक्शन होगा। तब तक करेक्शन नहीं होगा, पुल बैक नहीं आएगा, तब तक आप एंजॉय कीजिए, राइड कीजिए उसको, स्टॉप लॉस ट्रेल कीजिए, ये सब चलता रहेगा। और बाकी तो जिसमें स्टॉप लॉस लगा ठीक है, उसमें आप निकल जाइए। और एक्शन कंस्ट्रक्शन फिर भी अभी भी बुलिश ही है, अभी भी लगी रही है उसमें। या टेक्समैको रेल में आप वापस एंट्री ले सकते हैं, टेक्समैको रेल में आप कल भी एंट्री ले सकते हैं, कल का प्राइस एक्शन दे के आप एंट्री ले सकते हो। वापस बाइंग आ रही है उसमें। अब अपना अभी लॉन्ग टर्म में 150 का टारगेट रहेगा, तो पोजीशन में लेके बैठे हैं, 150 का टारगेट रहेगा, तो इजीली अचीवेबल है, क्योंकि इसमें भी थोड़ा बहुत पुल बैक आ जाएगा, तो कोई कोई बात नहीं है, चलता रहेगा ये सब। और कल हम लोग किस में ट्रेड करेंगे उसके बारे में भी बात करेंगे। कल हम लोग REC limited में बात, ये हम लोग एक ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे REC में। तो एक आज एक आठ साढ़े आठ साढ़े आठ परसेंट चला है, क्योंकि एक रिजल्ट का एक सीज़न है, तो अच्छा खासा रिजल्ट आया उसका, तो इसी के चलते आज एक आठ परसेंट का एक मोमेंटम देखने को मिला है। एक लगातार अप ट्रेंड में अप ट्रेंड स्टॉक है, तो एक कंटिन्यूशन पैटर्न भी है और एक न्यूज़ फ्लो भी है, अच्छा खासा रिजल्ट आया, तो उसके चलते अब कल भी इसमें एक पॉजिटिवनेस रह, रह सकता है। इवन मार्केट नीचे रहेगा तो भी ये स्टॉक का स्टॉक तो मिल जाएगा आपको काम करने में, अगर इंडेक्स में नहीं तो स्टॉक मिल, मिल ही जाएगा कोई ना कोई। जैसे कि आप अपना हिस्ट्री भी देख चुके हैं क्योंकि लास्ट, लास्ट महीने में भी, तो एक ऐसा एक, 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 एक आध स्टॉक मिलेगा तो अपना काम बन जाएगा। REC में हम लोग कल प्राइस एक्शन देके ट्रेड करेंगे। अगर पाँच छः परसेंट ऊपर करेगा तो ऊपर जैसे कि मैं बताया तो उसमें ऑलमोस्ट चेंज नहीं करेंगे, जैसे कि ऊपर ऊपर धीरे धीरे जाता है तो हम लोग उसमें आ, ट्रेड करने को कोशिश करेंगे। इसमें भी एक इनसाइड बार ब्रेकआउट है और एक इनसाइड बार ब्रेकआउट अच्छा अच्छा खासा हुआ है, तो उसमें कंटिन्यूशन हो सकता है कल भी। और दूसरा स्टॉक रहेगा SYNGENE इंटरनेशनल, इसमें भी एक ये भी एक अप ट्रेंड वाला स्टॉक है और लगातार ट्रेंडिंग वाला स्टॉक है। और इसमें आप ये एफ एन ओ स्टॉक है तो, तो इसमें एक अपना अच्छा खासा एक वॉल्यूम भी रेज हुआ है और, और रिज़ल्ट भी अच्छा आया है उसका। रिज़ल्ट का चलते उसमें एक मार्केट भी उसको पसंद आया, रिजल्ट रिजल्ट उसका आज एक पौने छः परसेंट उसका आज इंटरडे गेन देखने को मिला। ये कंटिन्यू हो सकता है कल भी। इसमें भी देख लीजिए एक कंटिन्यूशन पैटर्न है और एक बुलिश कैंडल बना हुआ है और वॉल्यूम देख लीजिए, मेन वॉल्यूम देख लीजिए, अच्छा खासा वॉल्यूम है आज। तो एक पॉजिटिव फैक्टर होता है अपना अपने को एक मोमेंटम कैप्चर करने के लिए। तो ये ये हो गया अपना दूसरा स्टॉक SYNGENE में। और तीसरा स्टॉक है M M M M M T C. M M T C एक रिस्क रिवार्ड फेवरेबल स्टॉक है, एकदम नीचे बॉटम में, तो इसमें एक अच्छा खासा अपने को मोमेंटम मिल सकता है। MMTC में जैसे कि मैं बताया तो इसमें भी वॉल्यूम का अच्छा खासा बिल्डअप हो रहा है कई दिनों से, तो ये भी इसमें भी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी कल हम लोग सुबह मार्केट खुलते ही हम लोग ढूंढेंगे। तो कल नया एफ एन एफ एन ओ के लिए नया सीरीज है कल, तो ये कैश वाला सा स्टॉक है MMTC। तो उसमें हम लोग एक मार्केट ओपन होने के बाद हम लोग तीनों में से कोई किसी में एक में लेगा तो भी बहुत है, नहीं तो अपना पुराना स्टा अपना ये तो चल चल ही रहा है, टैक्स मैक हो गया, अरे अपना और INDO BORAX हो गया, ये सब अपना स्टार परफॉर्मर है ये हफ्ते में, तो ये सब चले चले ही रहा है, उसको राइड कीजिए। अगर ट्रेड नहीं मिलेगा तो ठीक है, थोड़ा बहुत रिलैक्स कीजिए। ये सब रोज़ ट्रेड करने की ज़रूरत भी नहीं है। और स्विंग ट्रेडिंग में आप तो थोड़ा बहुत मोमेंटम कैप्चर करने के थोड़ा बहुत पेशेंस चाहिए। कभी कभी एक दिन में आपको टारगेट नहीं मिलता है, दो दिन में नहीं मिलता है, एक हफ्ते में नहीं मिलता है, कभी कभी दस दिन में भी नहीं मिलता है, तो आपको वेट करना पड़ेगा। ये एक ब्यूटी है अपना इसका स्विंग ट्रेडिंग का। और जितना भी आप इंडेक्स में ट्रेड करते होंगे तो उसमें जो भी आप उसको लॉस रिकवर कर सकते हैं अगर पेशेंस रहेगा तो स्विंग ट्रेडिंग में। जैसे कि बताया आपने INDO BORAX में देख लीजिए, जैसे कि अपना मैसगो डॉक डॉक में दे, देख लीजिए आप, और बीएससी में ये सब हम लोग ट्रेड किया है। एक्शन कंस्ट्रक्शन में देख लीजिए, ये सब अच्छा खासा अपने को रिटर्न दे दिया ऑलरेडी। तो दावत में ये एक दो हफ्ते में अपने को अच्छा खासा रिटर्न दे दिया। दावत में वापस अभी रीडा पुल बैक आया, तो पुल बैक में वेट कीजिए अभी, जो जो भी अभी पूरा ऊपर का लेवल में हम लोग प्रॉफिट बुक किया तो पुल बैक में वापस आपको एंट्री मिल सकता है। तो कल देख लीजिए, कल कल भी हो सकता है एंट्री मिल सकता है। अभी एक इनसाइड बार बना हुआ है, ब्रेकआउट मिलेगा तो हम लोग इसमें ट्रेड करेंगे। और ये सब अभी चलता रहेगा अपना। तो आप अपना वीकेंड अगर प्रॉफिट प्रॉफिटेबल रहेगा तो वीकेंड ट्रेड मत कीजिए, जो भी है अपना पोजीशन है उसको राइड कीजिए, और कुछ नहीं, ज़्यादा कुछ नहीं है। और इंडेक्स में चलता रहेगा ऊपर नीचे, और यूएस में तो नया नया डेटा आता रहेगा जैसे कि मैं बताया पहले से। तो अपना स्टॉक स्पेसिफिक अच्छा रहेगा तो अपना स्टॉक सिलेक्शन और टेक्निकल एनालिसिस ठीक रहेगा तो अपने को पैसा बन, बनते रहेगा। बस ऐसे ही देखते रहिए, सपोर्ट कीजिए और ट्विटर में अपने को फॉलो कीजिए। तो आज भी अपना उसमें हम लोग पोस्ट किए थे जैसे कि ट्रिगर ट्रेड ट्रिगर हुआ, तो बस अपना ख्याल रखिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching.